नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 अगस्त 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, अधिक श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष की नौवीं तिथि है, नक्षत्र कृत्तिका है, योग वृद्धि है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो कुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर चौवन मिनट से लेकर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से लेकर बारह बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट से लेकर दो बजकर दस मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट से लेकर नौ बजकर सोलह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा वक्री शनि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन बुध और बुध और गुरु का त्रिकोण योग होने जा रहा है। उसी प्रकार वक्री शुक्र और हर्षल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके लाभ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप के राशि में स्थित गुरु के साथ आपके पंचम भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ आप ही के राशि का हर्षद केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण आर्थिक जो ट्रांजैक्शन है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन आज के दिन नहीं करना, आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आपके जो अंदाज है वह सही साबित होते हुए नजर आएंगे, आपको कुछ अच्छे लाभ मिलते हुए भी नजर आएंगे। उस प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। आपके घर के जो लोग हैं उनमें जो महिला वर्ग होंगे उन उनके भी स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके व्यय भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटी मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आज के दिन आ सकते हैं। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। आपके आने वाले दो से तीन दिनों में आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, ट्रैवलिंग ज़्यादा हो सकती है, लेकिन आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। उस प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे, ईजी मनी भी मिल सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा घूमने फिरने वाले होते हैं, ज़्यादा एक्सर्शन वगैरह हो सकता है, लेकिन आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण और आपके भाग्य भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है, आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन थोड़ा स्ट्रेस टेंशन ज़्यादा फील कर सकते हो। छोटी मोटी बातों को लेकर आपका जो मूड है वो थोड़ा सा खराब हो सकता है। खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के छोटे हो या बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो निर्णय है वो चूक सकते हैं। लेकिन आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बिजी डे साबित हो सकते हैं। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण पैसे के मामले में ट्रांजैक्शन नहीं करना, आपके अंदाज चूक सकते हैं। उस प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन थोड़ा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर मतभेद हो सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई काम है तो वो भी हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो महिला सदस्य रहेंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके भाग्य भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी छोटे मोटे स्ट्रेस टेंशन आज के दिन दिखाई दे सकते हैं। लेकिन आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और भाग्यशाली भी होंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जो कि आपके कार्य क्षेत्र से जुड़े हैं बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के अष्टम कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके षष्ठ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। और आपके लाभ भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके अष्टम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपका घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपको आपके जो मित्र परिवार है उसमें जो महिला वर्ग रहेंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। किसी भी प्रकार के आर्थिक ट्रांजैक्शन आने वाले दो से तीन दिनों में नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप के पंचम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके सप्तम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार, आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े रिस्क आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। लेकिन जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो महिला वर्ग वर्ग रहेंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं, तो थोड़ा सा अलर्ट रहना ज्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही आवश्यक होगा। आपके घर के जो बुजुर्ग व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आपको ध्यान देना काफी ज्यादा आवश्यक होगा। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। कार्यक्षेत्र के बारे में कोई बदलाव करना चाहते हो, कोई नया कार्यक्षेत्र शुरुआत करना चाहते हो तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हैं, अनपेक्षित लाभ वगैरह भी हो सकते हैं। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। खास करके उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आपको ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके भाग्य भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफी आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में कुछ परेशानियां आ सकती है, मेंटल स्ट्रेस या फिर मानसिक तनाव में भी आप थोड़े बहुत आ सकते हो। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे और शुभ फलदायी साबित होंगे। खास करके आप में एनर्जी और कॉन्फिडेंस काफी अच्छा देखा जाएगा। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आप में देखे जाएगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी जो बातें जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होंगे। आप दोनों में जो हार्मनी है, जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। लेकिन स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। अगर आप स्वास्थ्य की समस्या से पीड़ित हो तो उसके कुछ लक्षण भी आपको दिखाई दे सकते हैं, दे, दे सकते हैं। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके द्वितीय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके आपके सप्तम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ, साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है।
महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। हालांकि आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी, एक अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में दो से तीन दिनों में आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफी आवश्यक होगा, काफी महत्वपूर्ण होगा। उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार भी हो सकती है। के बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के राशि में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ आपके तृतीय भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन अगर आप विवाहित हैं तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे बातचीत हो सकती है, उनसे कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपके घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव आपके पंचम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ आपके द्वितीय भाव का जो हर्षल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। हालांकि आज का जो दिन है जो दिन है उसमें आपका घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, काफी एग्जॉस्ट आप हो सकते हैं, लेकिन काम नहीं बनते हुए नजर आएंगे, जिसकी वजह से जो स्ट्रेस टेंशन है थोड़ा बढ़ सकता है। खुद पर थोड़ा संयम रखना आवश्यक होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आने वाले दो से तीन दिनों में होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। कुछ महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी आप कर सकते हो। लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आने वाले दिन दो तीन दिनों में आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 9 अगस्त 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।